तो दोस्तों आज के इस video में हम लोग ये जानने वाले हैं कि आप अपना cibil score या फिर सिबिल रिपोर्ट कैसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों कई बार आजकल के टाइम में अगर आप कहीं पर Loan लेने के लिए जाते हैं तो ऐसे में वहाँ पर आपको cibil score या फिर सिबिल रिपोर्ट की जानकारी देना पड़ता है, तभी आपको इस, इसके आगे का जो प्रोसीजर है Loan लेने का वो कंप्लीट होता है। तो और साथ ही साथ कई बार ऐसा होता है कि आपके नेम से कोई गलत तरह का कोई फर्जी रिपोर्ट बन जाता है, तो ऐसे में उसको देखना ज़रूरी है ताकि आप उस रिपोर्ट को सही कर सकें। और ऐसा कैसे किया जाता है, यानी कि cibil score kaise check किया जाता है और सिबिल रिपोर्ट कैसे निकाला जाता है, उसके बारे में आज इस video में हम लोग जानने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों बिना देरी किए शुरू करते हैं आज के इस video को। तो इसके लिए आप सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन या फिर कंप्यूटर में जो भी आपके पास अवेलेबल है उसमें आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए या फिर कोई ब्राउज़र आप वहाँ पर ओपन कर लीजिए। और इसके बाद आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए free cibil check या फिर free cibil score check, इसको आप टाइप करके सर्च कर लीजिए। एंड इसके बाद आपको यहाँ पर सबसे ऊपर में एक वेबसाइट देखने को मिल रहा होगा W W dot CIBIL dot com करके, और वहाँ पर आपको free cibil score and report करके एक ऑप्शन आ रहा होगा। सो आप सिंपली यहाँ पर ये जो वेबसाइट है W W dot CIBIL dot com करके आप सिंपली इस वेबसाइट पर क्लिक कर दीजिए। एंड वेबसाइट के ओपन होने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। सो यहाँ पर आपको करना ये है कि यहाँ पर आप जब इस पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ऐसे में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा get your free cibil score करके। सो आप सिंपली यहाँ पर get your free cibil score करके जो ऑप्शन है आप इस पर टैप कर दीजिए। एंड इसके बाद आपके सामने में एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। सो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना अकाउंट बनाना पड़ेगा, तभी आप यहाँ से cibil score check कर पाएंगे। तो अकाउंट बनाने के लिए आपको यहाँ पर अपना कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन ऐड करना पड़ेगा, जैसे कि सबसे फर्स्ट में, में है यहाँ पर ईमेल एड्रेस, आपका जो भी ईमेल आईडी है आप यहाँ पर उस ईमेल आईडी को ऐड कर दीजिए। और उसी के नीचे में एक पासवर्ड आपको एंटर करना पड़ेगा, जो भी पासवर्ड आप इसमें क्रिएट करना चाहते हैं, जो भी पासवर्ड आप बनाना चाहते हैं, आप अपने हिसाब से उस पासवर्ड को यहाँ पर एंटर कर दीजिए। और उसके बाद आप जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने वाले हैं उस डॉक्यूमेंट में आपका जो भी नाम है बिल्कुल सही सही आप वही नेम यहाँ पर फर्स्ट नेम ऐड कीजिए और उसके नीचे में लास्ट नेम वो आप यहाँ पर ऐड कर दीजिए। और उसके बाद आपको यहाँ पर आईडी टाइप, यानी कि आपको यहाँ पर एक आईडी अपलोड करना पड़ेगा, जैसे कि income tax, PAN card, passport, voter ID number, driving licence and ration card number. तो आपको यहाँ पर आपको इनमें से कोई एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा। सो आपके पास जो भी अवेलेबल है, जो भी डॉक्यूमेंट आप यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं, आप सिंपली उस डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर दीजिए। सो मान लीजिए मुझे यहाँ पर इनकम टैक्स यानी कि पैन कार्ड ऐड करना है, तो मैं यहाँ पर पैन कार्ड पर क्लिक कर देता हूँ। एंड इसके बाद नीचे में आईडी नंबर, यानी कि आपने जो भी डॉक्यूमेंट सेलेक्ट किया है उस डॉक्यूमेंट का क्या आईडी नंबर है, जो भी आईडी नंबर है आप उसको यहाँ पर एंटर कर दीजिए। चूँकि मेरे केस में मैंने यहाँ पर पैन कार्ड सेलेक्ट किया है इसलिए मैं यहाँ पर अपने पैन कार्ड का नंबर ऐड कर देता हूँ। एंड इसके बाद आपको यहाँ पर आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा। आपका जो भी डेट है, मंथ है और ईयर है बर्थ का, वो आप यहाँ पर एंटर कर दीजिए। और उसी के जस्ट नीचे में आपका जो भी पिन कोड है आप उस पिन कोड को एंटर कर दीजिए। एंड इसके जस्ट नीचे में आप जो भी मोबाइल नंबर आपके पास अभी अवेलेबल है उसी मोबाइल नंबर पे एक ओ भी आएगा, तो आप यहाँ पर ध्यान से जो भी मोबाइल नंबर अभी आपके पास अवेलेबल है उसी मोबाइल नंबर को आप यहाँ पर एंटर करिएगा। और इसके बाद सबसे नीचे में एक ऑप्शन है एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू का। सो आप सिंपली यहाँ पर एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू वाला ये जो ऑप्शन है आप इस पर टैप कर दीजिए। एंड इसके बाद आपके सामने में एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। सो इस पेज में आपको यहाँ पर आपने जो भी मोबाइल नंबर ऐड किया था उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया गया है। तो आप सिंपली यहाँ पर उस ओटीपी को अपने मोबाइल में देख करके उस ओटीपी को यहाँ पर फिल कर दीजिए। साथ ही साथ ये ओटीपी आपके ईमेल एड्रेस पर भी दिया गया है, तो आप वहाँ से भी उस ईमेल आईडी को चेक करके यहाँ पर फिल करके नीचे में एक ऑप्शन है कंटिन्यू का, ओटीपी फिल करने के बाद आप यहाँ पर इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर टैप कर दीजिए। और इसके बाद एक न्यू पेज आपके सामने में ओपन हो जाएगा। सो इस पेज में आप सिंपली यहाँ पर ये जो नो का ऑप्शन है आप इस पर टैप करके कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर टैप कर दीजिए। और इसके बाद आप यहाँ पर ये जो ऑप्शन है गो टू डैशबोर्ड का, आप सिंपली यहाँ पर इस गो टू डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद आप कुछ ही देर में इस वेबसाइट में लॉगिन हो जाएंगे और आपका अकाउंट जो है वो क्रिएट हो जाएगा। और यहाँ पर आप इस वेबसाइट में ऑटोमेटिकली लॉगिन हो जाएंगे। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ऊपर में कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे कि होम टैब है और क्रेडिट रिपोर्ट है। जो कि हमें credit score check करना है तो आप सिंपली यहाँ पर इस क्रेडिट रिपोर्ट वाले ऑप्शन पर टैप कर दीजिए। और इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो भी cibil score है वो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर में शो होगा। और साथ ही साथ अगर आपको इस सिबिल रिपोर्ट को डाउनलोड करना है तो डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे ऊपर में राइट साइड के कॉर्नर में एक ऑप्शन है प्रिंट का। सो आप इस प्रिंट वाले ऑप्शन पर टैप करके इस सिबिल रिपोर्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। और अगर आपको इस सिबिल रिपोर्ट के बारे में और भी डिटेल में जानना है कि आपने कब कब क्या क्या Loan लिया है उसके बारे में अच्छे से डिटेल्स में देखना है, तो ऐसे में आप इस पेज को थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कीजिए। एंड इसके बाद यहाँ पर आपको और भी जो भी इन्फॉर्मेशन इस सिबिल रिपोर्ट में ऐड की हुई है वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको दिखाई देंगी। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे नीचे में कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे कि contact information, employer information, account information और इंक्वायरी इन्फॉर्मेशन। सो अगर आप यहाँ पर अकाउंट इन्फॉर्मेशन वाले ऑप्शन पे टैप करते हैं तो ऐसे में अगर आपने यहाँ पर रिसेंट में एक साल या छः महीने के अंदर में कोई Loan लिया है तो उसकी डिटेल्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। जैसे कि मेरे केस में कुछ लोन्स है, जैसे कि I D I D F C bank के थ्रू कुछ लोन्स हुआ था, तो इस सभी लोन्स की डिटेल्स यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। सो कुछ इस तरह से आप यहाँ पर अलग-अलग ऑप्शन पे क्लिक करते हुए अलग-अलग इन्फॉर्मेशन चेक कर सकते हैं। हालांकि फ्री वर्जन में इस वेबसाइट को यूज़ करने के कारण आपको यहाँ पर लिमिटेड एक्सेस दिया जाता है, यानी कि आप लिमिटेड डिटेल्स ही चेक कर सकते हैं। बट हाँ, अगर आप इसका प्रो वर्जन लेते हैं जो कि इसके लिए आपको कुछ पैसा पे करना पड़ेगा, तो इस ऐसे में आपको यहाँ पर कंप्लीट डिटेल्स दिखाई देंगे। बट हाँ, यहाँ पर फ्री वर्जन के लिए इतना काफ़ी है और आपको ज़्यादा डिटेल्स चेक करने की ज़रूरत नहीं है। बट हाँ, अगर आपको ज़रूरी है तो आप यहाँ पर इसका प्रो वर्जन ले करके इसकी और भी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों aaj ke es video में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी दूसरे वीडियोज़ में। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।